आज के इस वीडियो में अपन जिस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो आपने के पास jee mains के ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी सेकेंड के शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपने क्या करेगा, if the absolute maximum value of the function f of x, ये अपने पास कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, इसका एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू अपने पास किसके बराबर दे रखा है, एफ ऑफ ए के बराबर। और इंटरवल पे आपने पास लिखना ना भूलें, इंटरवल अपने पास किस इंटरवल में, तो माइनस थ्री से लेकर के जीरो के बीच में। देन अपने पास ए का वैल्यू निकालना है। चलिए सबसे पहले अपने पास एफ ऑफ एक्स किसके बराबर दे रखा है, तो f of x equal to दे रखा है अपने पास x square minus times two x और प्लस टाइम्स सेवन और इंटू ई की पावर में अपने पास क्या, देखिए ई की पावर में कितना लंबा चौड़ा अपने पास फंक्शन दे रखा है, ठीक है। इसको हम तत्काल के लिए अल्फा मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, ई की पावर में अल्फा मान लिया, मान ले सकते हैं। इसको हम क्या कह रहे थे, अल्फा कह रहे थे, सिर्फ अपने पास ई की पावर वाले को अल्फा कहते हैं। तो यहाँ से अपने पास एफ डैश एक्स बताइए, तो, तो यहाँ से अपने पास एफ डैश एक्स अपने पास किस पर आ जाएंगे, तो ई की पावर में अल्फा का डिफरेंशिएशन, तो ये तो अपने पास एज इट इज आ जाएगा, इंटू इसका डिफरेंशिएशन कीजिएगा तो ये आ गया अपने पास टू एक्स और माइनस टाइम्स ये आ गया अपने पास किसके बराबर, टू के बराबर, कोई दिक्कत, टू एक्स और माइनस टाइम्स टू के बराबर, प्लस टाइम्स ये वाले फंक्शन एज इट इज, तो x square minus times two x और प्लस टाइम्स सेवन, ये तो अपने पास क्या आ जाएंगे, एज इट इज आ जाएंगे, कोई दिक्कत, और इंटू ई की पावर में अल्फा का डिफरेंशिएशन इंटू अल्फा का आप अपने पास डिफरेंशिएशन कीजिएगा तो अल्फा का डिफरेंशिएशन किसके बराबर जाएंगे तो बताइए, तो ये आ गया अपने पास चार तिया बारह, तो twelve x square minus times बारह दूनी चौबीस, तो ट्वेंटी फोर एक्स के बराबर यही हो जाएंगे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और ये आ गया ट्वेंटी फोर एक्स के बराबर बारह दूनी चौबीस और माइनस टाइम्स एक सौ अस्सी के बराबर, हाँ या ना। ये आ गया अपने पास इसका डिफरेंशिएशन। अगर आप गौर से देखते हो तो ई की पावर में अल्फा अपने के पास कॉमन आ रहे हैं और कुछ कॉमन आ रहे हैं क्या, तो यहाँ से अपने पास इसका फैक्टर हो सकते हैं क्या, इसका अपने पास फैक्टर पॉसिबल है, तो यहाँ से अपने पास आ जाएंगे twelve x square into this के बराबर। यहाँ से अपने के पास कुछ तो कॉमन है, बारह दूनी चौबीस और बारह को एक सौ अस्सी से देख लेते हैं अपने पास सबसे पहले ई की पावर में एक्स अगर कॉमन ले लेते हैं तो ये आ गया अपने पास, अच्छा यहाँ से टू कॉमन आ रहे हैं और इधर से बारह, चलिए यहाँ से रहने दीजिए two x minus times two ये बच जाएंगे और प्लस टाइम्स ये अपने पास किस पर आ जाएंगे x square minus times two x और प्लस टाइम्स सेवन के बराबर और इंटू सिर्फ और सिर्फ इसमें से कॉमन ले लीजिए, तो जैसे अपने पास ट्वेल्व कॉमन लेंगे तो ये आ गया एक्स स्क्वायर और माइनस टाइम्स टू एक्स और ये आ गया अपने पास फिफ्टीन के बराबर है। एक सौ अस्सी को बारह से डिवाइड कीजिएगा तो अपने पास किस पर आ जाएंगे फिफ्टीन के बराबर। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत परेशानी हमारे हिसाब से यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ से आ गया अपने के पास ये ई की पावर में एक्स नहीं है बल्कि ई की पावर में क्या है अपने के पास ये अल्फा है, ठीक है, अल्फा अपने पास ये पूरी क्वांटिटी, तो ई की पावर में अल्फा इंटू ये आ गया अपने पास two x minus times two के बराबर और प्लस टाइम्स ये तो अपने पास इसका फैक्टर कीजिए तो इसका फैक्टर पॉसिबल है क्या, डी निकालिए b square minus four a c, तो ये आ गया फोर और माइनस टाइम्स अट्ठाईस, तो ये अपने पास निगेटिव आएंगे तो इसका तो फैक्टर पॉसिबल ही नहीं है। ये आ गया two x plus times seven के बराबर, हाँ या ना। और इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो ये आ गया अपने के पास एक्स स्क्वायर और माइनस टाइम्स हुए तो पाँच तिया पंद्रह, तो ये आ गया अपने पास x square x minus times three और एक्स माइनस फाइव के बराबर, तो पाँच तिया पंद्रह निगेटिव चाहिए उसको प्लस प्लस कर दीजिए और इस ट्वेल्व को हम यहाँ पर लिख देते हैं बराबर, तो ये आ गया अपने पास किसके बराबर, एफ डैश एक्स के बराबर, हाँ या ना।
ये आ गया अपने पास किसके बराबर, एफ डैश एक्स के बराबर। जब ये अपने पास एफ डैश एक्स के बराबर ये आ गया, अब देखिए अपने पास क्या माइनस थ्री और जीरो के बीच में अपने पास ये फंक्शन इंक्रीजिंग, ये पॉजिटिव है एफ डैश एक्स या नेगेटिव है, ये चेक कर लेते हैं, क्योंकि अपने पास इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ना तो काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। जैसे अपने पास इसको एक्स कहाँ से कहाँ तक, तो x belongs to minus three से लेकर के जीरो तक, जैसे आपने पास जीरो डालेंगे तो ये तो अपने पास आ जाएंगे सेवन, और जैसे जीरो डालेंगे तो ये पूरे अपने पास नेगेटिव आ जाएंगे, ये भी नेगेटिव, तो जीरो पे नेगेटिव बन रहा है। माइनस थ्री डालेंगे तो ये नेगेटिव, माइनस थ्री डालेंगे तो ये भी अपने पास क्या आ जाएंगे, तो तीन दिया आपका, ये तो अपने पास हमेशा पॉजिटिव हो जाएंगे, नौ ये पॉजिटिव, और लेकिन ये अपने पास नेगेटिव हो जाएंगे, यानी f dash x, f dash x always अपने पास नेगेटिव हो जाएंगे, हाँ या ना। माइनस थ्री और जीरो के बीच अगर आप देखते हैं तो एफ डैश एक्स हमेशा क्या आ जाएंगे, नेगेटिव आ जाएंगे। जब एफ डैश एक्स हमेशा नेगेटिव आ गया यानी एफ ऑफ एक्स अपने पास डिक्रीजिंग फंक्शन है इन एक्स बिलोंग्स टू कहाँ से लेकर कहाँ तक, तो माइनस थ्री से लेकर के अपने पास जीरो तक, हाँ है ना। माइनस थ्री से लेकर के जीरो तक अपने पास एफ ऑफ एक्स क्या आ जाएंगे अपने पास, ये एक डिक्रीजिंग फंक्शन। तो अपने पास डिक्रीजिंग फंक्शन में अगर एफ मैक्स बताने हैं, एफ मैक्स बताने हैं तो मिनिमम वैल्यू पे अपने पास मैक्सिमम वैल्यू दे देगा मिनिमम एक्स के, तो एफ ऑफ माइनस थ्री पे अपने पास ये मैक्सिमम वैल्यू दे देगा, और f of minus three, f of a ही अपने पास मैक्सिमम है, इसको अगर एफ ऑफ ए से हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ से ए इक्वल टू किसके आ जाएंगे, माइनस थ्री के बराबर, हाँ या ना, ठीक है। तो यहाँ आ गया अपने पास माइनस थ्री पे। हम ये नहीं करें कि एफ ऑफ एक्स हमेशा डिक्रीजिंग है, लेकिन माइनस थ्री और जीरो पे ये जो फंक्शन है ना ये हमेशा डिक्रीजिंग होंगे। तो a equal to minus three is the correct answer. तो माइनस थ्री अपने पास कौन से ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर अपने पास बी में दे रखा है, जो कि अपने पास करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये थे अपने पास jee mains के ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी सेकेंड के शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन था और बढ़िया क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आपसे होनी चाहिए। तो बस नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका सही लग रहा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। तो बस इतना इस वीडियो में, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy and good bye.